दोस्तों, स्टॉक क्रीज के वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मार्च का महीना आ रहा है, ठीक है ना। मार्च का महीना फिनेंशियल ईयर का क्लोजिंग मंथ होता है, यानी बहुत सारा एडजस्टमेंट इसमें हर कंपनी करती है, हर फिनेंशियल कंपनी जो करती है किसी भी तरह का मार्च महीना, ठीक है। और इसके अंदर बहुत उतार चढ़ाव देखा जाता है। पैसा कमाना मार्च महीने के में इतना इजी नहीं रहता, लेकिन फिर भी कुछ शेयर मार्केट में तो कुछ ऐसे स्टॉक है जिसमें तेजी अभी भी बरकरार है, टेक्निकली आप देखेंगे तो, और इसमें तेजी को आप भुना सकते हैं, लेकिन एक रियलिस्टिक जो बोलते हैं कि रियलिस्टिक मतलब अप्रोच लेकर चलना है इस मंथ में पार्टिकुलर, क्योंकि मार्च के महीने में थोड़ा बहुत भी प्रॉफिट मिले, पाँच परसेंट चार परसेंट का भी प्रॉफिट मिले तो भी प्रॉफिट प्रॉफिट ही है, ये प्रॉफिट लेकर निकलना है, ठीक है ना। तो तेजी में अगर प्ले करना है तो कुछ स्टॉक मैं आज फिर बताता हूँ, तीन स्टॉक मैं बताता हूँ आपको जिसके अंदर swing trade करके या बाई टुडे सेल टुमारो करके या मोमेंटम इन्वेस्टिंग करके आप अपना आ, पैसा जनरेट, प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। चलिए कौन सा स्टॉक है, क्या लॉजिक है बताता हूँ। पहला havells इंडिया, ठीक है, ये देखिए डे टाइम फ्रेम चार्ट है। havells इंडिया में देखेंगे आप तो ये रेसिस्टेंट जोन ये बार बार फेस कर रहा था, ठीक है, ये रेसिस्टेंट जोन बार बार ये havells इंडिया फेस कर रहा था। और नीचे की तरफ देखेंगे तो सपोर्ट ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा था। आज के दिन havells इंडिया ने पूरी तरीका से रेसिस्टेंट को Breakout करके इसके ऊपर 1528 के ऊपर प्राइस जाकर क्लोज किया है। साथ में वॉल्यूम का कैंडल देखिए, जो पिछले कुछ वीक से वॉल्यूम का जो बिल्टअप चल रहा था, सेम उसी से ज्यादा वॉल्यूम के साथ आज Breakout दिया, सक्सेसफुल Breakout दिया। और आरएसआई भी देखेंगे तो एकदम मैड बुल जैसा सिचुएशन है। तो अब क्या बन सकता है कि इसी के ऊपर आप इस Breakout जोन के ऊपर ही जिस प्राइस पर भी मिले आप इस प्राइस पर आपको एंट्री ले लें और इसके अंदर 10 से 15 परसेंट का टारगेट लेके चले, या जो भी टारगेट आपको जहां पर आपको डर लगने लगे वहां पर निकल जाए, क्योंकि मार्च के महीने में आप ज़्यादा स्मूथ नहीं रहेगा मार्केट में। तो पहला स्टॉक मेरा है havells इंडिया, जिसके तेजी को बुना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। दूसरा स्टॉक है केईसी इंटरनेशनल। केईसी इंटरनेशनल में भी सिमिलर काइंड ऑफ सिचुएशन है। देखिए यहाँ पर ये रेसिस्टेंट है इसका, ठीक है, और आज के दिन एग्जैक्टली इसी रेसिस्टेंट को ये ना टच करके क्लोज दिया है 725 का, देख रहे हैं। प्रीवियस स्विंग देखेंगे तो प्रीवियस स्विंग के ऊपर जाकर क्लोज किया है। प्रीवियस स्विंग क्या है वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर थोड़ा सा जूम करके। ये देखिए दोस्तों, प्रीवियस स्विंग ये था 700 और आज के दिन में 700 रुपया के ऊपर जाकर क्लोज आउट दिया है। और इस बीच में वॉल्यूम का कैंडल भी देख सकते हैं और आरएसआई भी देख सकते हैं लाइक, ये तीनों आपके फेवर में है, तो आप इसी के ऊपर पोजीशन बनाएं और इस कैंडल को पार होता हुआ दिख सकता है, लेकिन बहुत ज्यादा लंबा टारगेट लेकर नहीं चलिएगा, क्योंकि मैं अगेन फिर से आपको रिपीट कर रहा हूं कि फाइनेंशियल क्लोजिंग ईयर का मंथ है।
चल रहा है तो इसमें जो भी पाँच सात आठ परसेंट का प्रॉफिट मिलते जाए आप उसको बुक करते हुए जाएँ और एसएल बहुत ज़्यादा बड़ा मत रखिएगा दोस्तों, ठीक है। अगर एसएल अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए चल रहे हैं तो एसएल आप 200 डेज़ के नीचे के रखिए, ठीक है, तो चलेगा। दूसरा स्टॉक केईसी हो गया। तीसरा स्टॉक है सन फार्म SMS pharma, ठीक है। SMS pharma एक छोटी सी कंपनी है। यहाँ पर देखिए रेसिस्टेंट के किस तरह का खेला हो रहा है, ठीक है। ये 140 ही इसका सपोर्ट है। कैसे सपोर्ट है, मैं आपको थोड़ा सा चार्ट को मैं पीछे लेकर जाता हूँ। देखिए प्रीवियस हाई इनका जो था, जहाँ से पर ये शूटिंग स्टार कैंडल बना और शूटिंग स्टार कैंडल इसको लगभग 120 के आसपास लेकर गया 140 से। अब इसी के बीच के ये 140 के लेवल का इन्होंने ये बॉक्स मैं जो बनाकर बता रहा हूँ, देखिए 140 120 के ऊपर सपोर्ट लेते रहे, यहाँ पर टच किया नहीं गए, फिर यहाँ पर रुके और इसको 140 को Breakout करके गए थे, Breakout करके गए थे और ये देख रहे हैं रिजेक्शन कैंडल काफी सारा बना। इसी के ऊपर फिर वापस 140 के ऊपर इन्होंने रेड कैंडल का सपोर्ट लिया। यहाँ पर देख सकते हैं कि रेड कैंडल का कैसे यहाँ पर ये सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर ये देख सकते हैं आप कि कैसे यहाँ पर 140 के ऊपर रेड कैंडल लिया है और फिर वापस निकलने की कोशिश कर रहा है। तो इसी के ऊपर आप अपना पोजीशन बनाएं। आपको डर लग रहा है तो 140 के नीचे का सपोर्ट ले ले, एसएल ले ले। हालांकि मेरा एक्सएल 120 के नीचे है, यानी एक सौ उन्नीस रुपया पर मेरा एसएल रहेगा। वॉल्यूम भी आपका इंक्रीज हो रहा है और R S I, R S I भी आपके सपोर्ट में, ठीक है ना दोस्तों। आरएसआई में भी किसी तरह की गिरावट वगैरह का नहीं है। तो आप इसी के ऊपर अपना पोजीशन बनाएं और 10% के टारगेट लेकर इसके चले, या जैसे जैसे इसके अंदर मूव आता जाए अपना एसएल जो है ट्रायल करते जाएं, यानी एसएल ऊपर की तरफ शिफ्ट करते जाएं। जब ये एक सौ पचास बावन के ऊपर निकाल दे तो आप अपना आपको एसएल जो है एक सौ खरीद प्राइस के आसपास एक सौ बावन, एक सौ पचास के आसपास एसएल शिफ्ट कर लें दोस्तों। इस तरह से करके छोटा-छोटा आप इसमें प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर मैं बोलूं कि नहीं यहाँ पर बने रहिए तो मार्च का मंथ है, मैं खुद ही ट्रेडर हूँ और मेरे को मालूम है कि इतना स्मूथ अभी तक जितना स्मूथली पैसा बना है शेयर मार्केट में उतना स्मूथ अब बनने वाला नहीं है इस महीने में, पार्टिकुलर इस महीने में। तो फिर मैं मार्च क्लोजिंग के बाद ही देखूंगा कि कोई बड़ा टारगेट लेकर चला जाए दोस्तों, ठीक है। इस बीच में बहुत सारे स्टॉक जो मल्टी बैगर थे वो अपने बाइंग प्राइस पे आएंगे, एंट्री स्टेशन पे आएंगे, उस भी मैं आपको टाइम बाय टाइम बताते रहूंगा। उसी एंट्री प्राइस पे आपको इंटर करने का मौका मिलेगा, जैसे वरुण बेवरेज, सफारी इंडस्ट्री या और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जिस पर नजर बना के रखेंगे तो वो सब स्टॉक आपको अपने एंट्री स्टेशन पे मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। इस महीने में मिलने का चांसेज है। तो अपना हिसाब से आप लोग देख लें, अपने चार्ट पैटर्न को फॉलो करें और अपने चार्ट पैटर्न पर देखें अगर ये स्टॉक आपके चार्ट पैटर्न के हिसाब से अगर ट्रेडेबल है, इन्वेस्टमेंट कैटेगरी में आती है तो उस हिसाब से करें, सिर्फ मेरे कहने पर ना जाए दोस्तों। Thank you.